हेलो फ्रेंस कैसे है आप सब आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप एक फिट के टैंग में कौन-कौन सी फिस रख सकते हैं मतलब आज दस मचली के नाम बताऊंगा जो आप एक फिट के टैंग में बहुत आसानी से रख पाएंगे जलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो पहले बताऊंगा Tetra category के उच 20 का नाम जो आप एक फिट के टैंग में बहुत आसानी से रख पाएंगे तो पहले नामबर पे है Neon Tetra तो Neon Tetra तिट्ना category में पहले नमबर पे है Neon Tetra को आप बहुत आसानी से एक फिट के टैंग में पहले रख सकते हैं लेकिन आप एक फिट के टैंग में Six कॉंटिटी में Neon Tetra को रखे Tetra category में 2nd नमबर पे जो फिस है वह है कर्डिनल Tetra तो कर्डिनल टैंगे अप बहुत आसानी से एक फिट के टैंग में रख सकते हैं लेकिन इसको भी आप एक फिट के टैंग में एक ही रख सकते हैं अगर फिमेल बीटा फिट हुआ तो आप और कॉंटिटी में एक फिट के टैंग में रख सकते हैं अब जो फिस का नाम बताऊंगा वो लाइब बीट करते हैं मतलब अंडा नहीं देते हैं डायरेक्ट बच्चा देते हैं तो एसी चार फिस हैं गप्पी, मॉली, प्लैटी और सॉट्टेल ये फिस बहुत जल्दी बीट करता है इसलिए आपको कम कॉंटिटी में रखना मैं तो बहुत फिस हो जाएगा तो आपके फिस जल्दी मरती रहेगे लाइगा तो जब भी आपके अकुरियामें ज्यादा फिस हो जाए तो आप उसको दूसरे अकुरियामें शीफ क्ट करने की कुसिस करना गप्पी रखेंगे तो दो फिमेल रखे और एक मेल रखे मॉली रखेंगे तो दो फिमेल रखे एक मेल रखे प्लैटी रखेंगे तो दो फिमेल रखे एक मेल रखे और सोट्टेल भी रखेंगे तो दो फिमेल रखे एक मेल रखे आठ नमबर पे है जेबरा डैनियोस तो जेबरा डैनियोस के भी आप एक फिट के टैंग में बहुत अच्छे से रख सकते हैं लेकिन आपको एक फिट के टैंग में एट कॉंटिटी में रखना पड़ेगा अब आते हैं राजबोरास केटेगोरी में तो आप राजबोरास केटेगोरी में दो फिस आप एक फिट के टैंग में बहुत आसानी से रख पाएंगे तो पहले नमबर पे चिली राजबोरा और दूसरे नमबर पे हैं हाई लिक्यूइन राजबोरा ये दो राजबॉराज केटागोरी का फिस आप 1 फिट के टैंग में बहुत आसानी से रख पाएंगे और आप इसे 1 फिट के टैंग में 6 कॉंडिटी में रखें तो आज के लिए इतना ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेजिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक वीडियो में बाई बाई